हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब लोग बढ़िया हैं, भले चंगे हैं। मैं भी बढ़िया हूँ एंड आप लोगों से एक अपडेट शेयर करनी थी। मैंने इंस्टाग्राम पे एक नया पेज क्रिएट किया है, Kiran Shahppuri एकेडमी, और ये पेज स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए है जो टैरो सीखने में इंटरेस्टेड हैं, टैरो में अपना करियर बनाने में इंटरेस्टेड हैं। तो ज़रूर इस पेज को फॉलो करें क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें related and connected to learning tarot I will be sharing, exclusive tips, insights, upcoming workshop. इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए September 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि September मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आप क्या महसूस करेंगे, आप दोनों के बीच में September मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप September मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं September 2024 की Love Tarot Reading. चलिए Scorpios, आप लोगों के लिए देखें कि September 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली September मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है नाइट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या September स्टार्टिंग में या तो आपने एक पॉज लिया है या फिर एक पॉज लेना चाह रहे हैं। पॉज लेने का मतलब आप उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, आप अपनी तरफ से इतना ज़्यादा पहल नहीं चीज़ों की कर रहे हैं और इसके लिए सब Scorpios के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन ये कार्ड कहता है कि आप बहुत सेफ सिक्योर होकर चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, आप बिल्कुल भी किसी भी चीज़ को लेकर इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, आप बिल्कुल भी किसी चीज़ को लेकर जल्दबाजी नहीं करना चाह रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी सेफ सिक्योर होके ही चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए देखिए फ्रेंडशिप का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। या तो आपको ऐसे लग रहा है कि भाई अगर आप इनिशिएटिव्स नहीं लेंगे, एक्शन नहीं लेंगे, थोड़ा सा पॉज ले भी लेंगे तो भी आपकी और आपके Partner की दोस्ती में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप दोनों की दोस्ती बहुत गहरी है। और कुछ Scorpios के लिए हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि पहले आपकी और आपके Partner के बीच में अच्छी दोस्ती हो, फिर आप किसी और चीज़ के बारे में सोचेंगे, यानी कि फिर आप Relationship के बारे में सोचेंगे, मैरिज के बारे में सोचेंगे। सबसे एक you know base चीज़, आप अपने Partner के साथ एक फ्रेंडशिप, एक दोस्ती चाह रहे हैं जहाँ पर आप कुछ भी उनको कह दें वो आपको जज नहीं करेंगे, वो आपको लेकर क्रिटिकल नहीं होंगे। तो देखिए इस तरीके की एनर्जीज आप इस Relationship में चाह रहे हैं और इसीलिए आपने पॉज लिया है कि भाई पहले ये एक लेवल अचीव हो जाए फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे।
तो देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। और मिड September के लिए टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर एक प्रेशर, किसी चीज़ को लेकर एक बर्डन आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि आपने अपने ऊपर इतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ली हुई हैं, या हो सकता है आपकी एक्सपेक्टेशंस आपके Partner से कुछ ज़्यादा हैं और ये चीज़ आपको ज़्यादा बॉदर कर रही है, यानी कि कोई एक्सटर्नल फ्रंट पे कॉन्क्रीट रीज़न उतना नहीं रहता हुआ दिख रहा है। आप ही की you know expectations या फिर आप ही जो ज़रूरत से ज़्यादा आगे बढ़ बढ़ कर कर रहे हैं और फिर in turn in return you know हमें लगता है कि भाई सामने वाला भी उतना ही हमारे साथ करे, तो ये चीज़ Relationship में इश्यूज़ करती है। और डीपर लेवल के लिए अनएक्सपेक्टेड का कार्ड भी कहीं इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि शायद आप अपने Partner से कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है तो सब स्कॉर्पियोज के लिए डिफर करेगा, लेकिन अनएक्सपेक्टेड मतलब आपको ऐसे लग रहा है कि आपको वो सरप्राइज दें या you know कुछ चीज़ें आपको लग रहा है कि उनको खुद से ही करनी चाहिए, खुद से ही बोलना चाहिए, खुद से ही उनकी तरफ से वो एक रिस्पॉन्स होना चाहिए और उस तरीके का रिस्पॉन्स उनकी तरफ से नहीं रह रहा है जैसा आप चाह रहे हैं और ये चीज़ आपको परेशान कर रही है। और एंड September के लिए सिक्स ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आपने बहुत कन्विंस कर लिया, आपने बहुत ज़्यादा अपना हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट दे दिया और कहीं आपने अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को भी कॉम्प्रोमाइज़ किया है, आपने कहीं you know अपने आप को भी किसी लेवल पे इस Relationship के लिए कॉम्प्रोमाइज़ किया है। और अब डीपर लेवल के लिए नीडिंग स्पेस का कार्ड कहता है कि आपको लग रहा है कि भाई मुझे अपनी स्पेस चाहिए। ये भी हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर आप अपने Partner को बहुत ज़्यादा सरफेस लेवल के लिए कन्विंस तो कर रहे हैं या फिर उनसे एक्सपेक्ट तो कर रहे हैं, लेकिन मन ही मन आपको ऐसे लग रहा है कि भाई ठीक है, उनकी मर्जी है, अगर मानेंगे तो ठीक है, नहीं मानेंगे तो आप अपने आप में ही सफिशिएंट हैं। तो इस तरीके की एक रियलाइजेशन, इस तरीके की एक अंडरस्टैंडिंग एंड September में रहती हुई दिख रही है। और अब देखते हैं आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे knight of swords and chariot दोनों ही कार्ड्स रिवर्स हैं और दोनों ही कार्ड्स कहीं मूवमेंट की बात करते हैं, शिफ्ट की बात करते हैं, आगे बढ़ने की बात करते हैं, ट्रैवल की बात करते हैं। फिर से देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सब स्कॉर्पियोज के Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है वो ट्रैवल करना चाह रहे हैं, स्पेशली अगर आप दोनों का लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है तो वो ट्रैवल करके आपसे मिलने आना चाह रहे हैं, लेकिन किसी भी रीज़न की वजह से डिलेज हो रहे हैं, उनका ट्रैवल का प्रोग्राम पोस्टपोन हो रहा है या फिर कुछ हर्डल्स, कुछ रुकावटें आ रही हैं उनके ट्रैवल में। और कुछ के लिए हो सकता है कि कुछ चीज़ों को एंड करके वो आगे बढ़ना चाह रहे हैं, स्पेशली अगर पीछे इस Relationship में स्टक एनर्जीज थी तो उन एनर्जीज में से इस Relationship को निकालना चाह रहे हैं या फिर इस Relationship को से मैं कहूँगी मूव ऑन करना चाह रहे हैं। अब देखिए किसी भी लेवल पे हो सकता है, क्योंकि ये मंथली रीडिंग है तो मैं नहीं कहूँगी कि भाई पूरा ही लाइफ के लिए वो इस Relationship से मूव ऑन करना चाह रहे हैं, but yes you know mid September तक या फिर September मंथ में वो कहीं कुछ चीज़ों को छोड़कर आगे बढ़ना चाह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए यूनियन का कार्ड कहता है कि आपसे यूनियन चाहते हैं। अब यहाँ पे यूनियन का मतलब भी सब स्कॉर्पियोस के Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है आपके साथ मैरिज चाह रहे हैं, कुछ के लिए जैसे कि मैंने अभी बताया अगर ये लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है, आपसे मिलना चाह रहे हैं, आपके साथ फिजिकल इंटीमेसी चाह रहे हैं, फिजिकल कनेक्ट चाह रहे हैं, एंगेजमेंट चाह रहे हैं, या फिर you know long term के लिए आपका साथ चाह रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी सिर्फ और सिर्फ हो सकता है फिजिकल इंटीमेसी चाह रहे हैं। एंड एंड September के लिए यहाँ पर imbalanced love and ace of wands reverse के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं you know जिस तरीके से वो एक नई शुरुआत करना चाह रहे हैं उस तरीके से नहीं कर पा रहे हैं, कहीं कुछ इश्यूज मसले हो रहे हैं, उतने मोटिवेटेड वो नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं, एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट लो रहता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पर देखिए एस ऑफ वॉन्ड्स के नीचे इम्बैलेंस लव का कार्ड कहता है शायद अपनी लाइफ में वर्क लाइफ बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं, या आपको या इस Relationship को बाकी चीज़ों के साथ बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं। और अब देखते हैं कि September मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए September स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है हैंगमैन, और ये कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक थोड़ा सा या फिर काफ़ी स्टक महसूस कर रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन ये कार्ड कहता है कि शायद आपको ऐसा लग रहा है, आपके Partner को ऐसा लग रहा है कि हाथ बंधे हुए हैं, पैर बंधे हुए हैं, बहुत कुछ कहना चाहते हैं, करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं। एंड कुछ स्कॉर्पियोज या फिर उनके Partner को ऐसा लग रहा है कि भाई वो बहुत कॉम्प्रोमाइजेस कर रहे हैं, एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए रिग्रेट का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ का अफसोस आपको या आपके Partner को रह सकता है। होता है ना कभी-कभी हम कोई चीज़ कह देते हैं, कोई चीज़ कर देते हैं, कोई बात हो जाती है और हमें लगता है कि काश ऐसा ना हुआ होता, काश ऐसा ना कहा होता, काश ऐसा ना करा होता। तो इस तरीके की एनर्जीज डीपर लेवल के लिए रह रही हैं। वेदर द स्टॉर्म का कार्ड कहता है छोटे मोटे इश्यूज मसले रहेंगे। अब देखिए मैं सिर्फ और सिर्फ आपके Partner की एनर्जीज देखूं तो यहाँ पर knight of swords reverse and chariot reverse के कार्ड्स कहते हैं कि वो ट्रैवल करना चाह रहे हैं, वो कहीं you know movement चाह रहे हैं, या सिंपली ये भी हो सकता है कि इस Relationship को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, लेकिन इश्यूज मसले आ रहे हैं, नहीं लेकर जा पा रहे हैं। यस देखिए फिर से मैं क्लियर कर दूं, मैंने शायद आपके Partner की एनर्जीज जब मैं रीड कर रही थी इस चीज़ को मिस कर दिया। कुछ सेजिटेरियस के Partner के लिए ये भी हो सकता है कि वो इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं। जो भी इश्यूज मसले हैं उनका कंट्रोल अपने हाथ में लेकर उनको बहुत ही बोल्डली डील करते हुए, उन इश्यूज और मसलों से फाइट करते हुए Relationship को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं। लेकिन फिर से मैं कहूँगी चैलेंजेस रह रहे हैं, नहीं ऐसा कर पा रहे हैं, क्योंकि आपके Partner के लिए यहाँ पे यूनियन का भी कार्ड है, तो ज़्यादा फिर से मैं कहूँगी कि वो आपके साथ यूनियन चाह रहे हैं, आपके साथ you know connect करना चाह रहे हैं और नहीं कर पा रहे हैं, what ever the reason में भी। जनरल रीडिंग है तो सब Scorpio के Partner के लिए डिफर करेगा, तो ये चैलेंजेस हो सकते हैं। आपके लिए देखें तो हो सकता है आपकी एक्सपेक्टेशंस थोड़ी सी ज़्यादा हैं, आप थोड़ा सा अपने ऊपर प्रेशर बर्डन ज़्यादा ले रहे हैं एंड आप उतने इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं, तो ये एक चैलेंजेस हैं। जो भी हो, कहीं फिर से देखिए टू ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, उतना कॉन्फिडेंस या तो नहीं आ रहा है या फिर जो भी इश्यूज मसले हैं उनकी वजह से नहीं लेकर जा पा रहे हैं। और फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि September एंड में या September मंथ में छोटे मोटे इश्यूज, माइनर you know एक फिर से मैं कहूँगी हर्डल्स, इश्यूज रह सकते हैं। आप दोनों के बीच में September एंड में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है, किसी लेवल पे छोटी मोटी आर्ग्यूमेंट भी हो सकती है। और डीपर लेवल के लिए लेट इट बी का कार्ड कहता है take no action, let fate play, let let fate play. तो कहीं एंड September में आप लोग भी सरेंडर मोड में रहते हुए दिख रहे हैं, छोटे मोटे इश्यूज मसले हो रहे हैं, होने दो, बहुत ज़्यादा अपनी तरफ से कुछ भी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं करते हुए दिख रहे हैं। जैसे चीज़ें हैं उनको वैसे ही रहने दे रहे हैं, यूनिवर्स पे सरेंडर कर रहे हैं, यूनिवर्स पे फेथ करते हुए जो भी हो रहा है उसको एक्सेप्ट करते हुए दिख रहे हैं। तो ये था Scorpios आप लोगों के लिए September 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।